नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कैलाश आज आपको आंखों की एक बीमारी nystagmus के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, nystagmus यानी आपकी आंखें की जो आईबॉल होती है वो मूवमेंट करती रहती है, घूमती रहती है ऊपर से नीचे और बाएं से दाएं या दाएं से बाएं की तरफ या सर्कुलर यानी गोलाकार स्थिति में आपकी जो आईबॉल होती है वो मूव करती है। इसे डांसिंग आईज भी कहा जाता है। दोस्तों, इसी कंडीशंस को nystagmus कहा जाता है। nystagmus दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कॉन्जेनाइटल यानी कि बाय बर्थ होता है और दूसरा होता है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड जो होता है वो आपको किसी बीमारी के कारण होती है। तो दोस्तों, अगर कारणों की अगर हम बात करते हैं तो कॉन्जेनाइटल nystagmus की अगर हम बात करते हैं तो ये जेनेटिक होता है, बाय बर्थ होता है। जब आ, बच्चा डेढ़ से तीन महीने का होता है तब ये कंडीशंस स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा जो एक्वायर्ड nystagmus होते हैं वो एज के साथ बढ़ते बढ़ते होते हैं और किसी बीमारी के कारण आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। जैसे कि अगर आपको अल्कोहल का कंजम्पशन अगर आप ज़्यादा करते हैं, स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इस कंडीशंस में nystagmus डेवलप हो जाती है, यानी आपकी आईबॉल जो है सो वो मूव करने लग जाती है। और दोस्तों, 28 जून को इंटरनेशनल nystagmus अवेयरनेस डे के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि ये बीमारी जो होती है वो लाइलाज होती है, ज़्यादातर ये ठीक नहीं होती है, इसको कुछ हद तक कंट्रोल किया जाता है। दोस्तों, अब हम इसके सिम्टम्स की अगर हम बात करते हैं तो nystagmus के पेशेंट को लाइट सेंसेशन की प्रॉब्लम होती है, यानी कि उसको प्रकाश से प्रॉब्लम होती है, या उनको जो है सो कोई भी ऑब्जेक्ट देखने में उनको प्रॉब्लम होती है। ऐसा लगता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो हिल रहा है, मूव कर रहा है, या जो लेटर्स होते हैं जो पढ़ते हैं तो जैसे अगर आप किताब पढ़ रहे हैं तो उसको लगता है कि किताब के जो लेटर्स हैं वो मूव कर रहे हैं, सर्कुलर मूव कर रहे हैं, इस तरह के देखने को मिलता है। और उसके साथ साथ ब्लर, जो विजन ब्लर हो जाता है, यानी जो देखता है वो धुंधलाहट दिखाई देती है, क्लियर ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई पड़ता है। इसके अलावा उसको डिजीनेस, डलनेस की शिकायत रहती है, सर में चक्कर आते रहते हैं, इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। दोस्तों, अगर ट्रीटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो इसकी अभी तक कोई सर्जरी या कोई ट्रीटमेंट अभी तक कंफर्मेशन नहीं है जो इसको पूरी तरह से ठीक किया जाए। इसके सिम्टम्स को काफ़ी हद तक कवर किया जाता है, काफ़ी हद तक इसको रोका जा सकता है, इस पे कंट्रोल किया जा सकता है। तो आप इसमें चश्मे का यूज कर सकते हैं, इसमें कॉन्टैक्ट लेंस वगैरह यूज किया जाता है। अगर आपके आंखों की रोशनी कम गई है तो उसके अकॉर्डिंग आपको चश्मा दिया जाता है। इसके साथ साथ आपको HOMOEOPATHIC MEDICINE लेना चाहिए जो कि NYSTAGMUS में काफ़ी हेल्पफुल होती है। जैसे कि इसमें कुछ HOMOEOPATHIC MEDICINE मैं आपको बता देता हूं जो कि लॉन्ग लास्टिंग चलती है और बिना होम्योपैथिक डॉक्टर के सलाह से इस मेडिसिन को आप न ले। उसमें आती है एगारिकस मस्क्यूरिकस, दूसरी आती है जेलसीमियम और तीसरी आती है फाइटोस्टिग्मा। दोस्तों ये कुछ HOMOEOPATHIC MEDICINE है जो कि डॉक्टर की सलाह को मान करके अगर आप ये मेडिसिन लेते हैं तो NYSTAGMUS पे कुछ कंट्रोल आप कर सकते हैं, ये पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता है। तो दोस्तों ये आंखों की एक अनकॉमन बीमारी थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप मुझसे कोई भी ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हैं या घर बैठे हम डिलीवर दवा करवाना चाहते हैं तो मैं दिए गए WhatsApp number nine five three four four nine six one zero seven पे कांटेक्ट करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।